अस्सलाम वालेकुम viewers, hope you are doing well. So आज मैं आप लोगों के लिए ट्राउज़र का एक और यूनिक डिज़ाइन लेकर आई हूँ। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हम ट्राउज़र की लेंथ दो इंच ज़्यादा रखेंगे पिनटेक्स डालने के लिए। ऐसे मैंने अपना पांचा फोल्ड करके स्टिच कर लिया है। अब इसके ऊपर ये मैंने दो इंच पर मार्क किया है। यहाँ पर हम कट लगा लेंगे ताकि दोनों साइड पर निशान लग जाए। अब पांचे को खोलकर ऐसे इसको डबल करेंगे और यहाँ पर पहला पिनटेक्स डाल लेंगे। ऐसे हमने एक फुट का एक पिनटेक्स डालना है। अब इस पिनटेक्स के ऊपर हम यहाँ पर दूसरा पिनटेक्स डालेंगे। ऐसे देखिए मैंने दो पिनटेक्स डाल लिए हैं। अब हम अपने पांचे को डबल करके यहाँ पर तीन इंच पर मार्क करेंगे। यहाँ पर दोबारा हमने दो पिनटेक्स डालने हैं। ऐसे दोनों साइड पर मैंने दो दो पिनटेक्स डाल लिए हैं। इसके बाद ये मैंने पेपर लिया है। पेपर को ऐसे हम डबल करेंगे, जैसे हम उरेब पट्टी को कट करते हैं वैसे हमने पेपर को कट करना है। अब यहाँ पर हम लाइन ड्रॉ करेंगे और इसके बराबर हम एक एक इंच के गैप पर काफ़ी सारी लाइंस ड्रॉ कर लेंगे। ये स्केल मेरा एक इंच चौड़ा है। देखिए मैंने एक एक इंच के गैप पर काफ़ी सारी लाइंस ड्रॉ कर ली हैं। अब इनको हम कट कर देंगे। ऐसे हमने अलग अलग पट्टियों को कट करना है। जैसे मैंने पेपर को कट किया है सेम इसी तरह से मैंने बुकरम को रैप कट कर लिया है। ये देखें रैप कट करके मैंने फैब्रिक भी रैप ही लिया था और उसके ऊपर मैंने रैप बुकरम को ऐसे पेस्ट कर लिया है। अब दो पट्टियाँ लेंगे हम। इन दोनों पट्टियों को ये देखें ऐसे रखकर यहाँ से स्टिच कर लेंगे, क्योंकि हमने पट्टी काफ़ी लंबी सारी रेडी करनी है। ये पट्टियाँ छोटी हैं हमारी। अब इसके साथ ये इस दूसरी पट्टी को ऐसे करके देख लेंगे पहले और फिर ऐसे करके स्टिच कर लेंगे इस तरह से रखकर। ऐसे ये हमारी काफ़ी लंबी सारी पट्टी रेडी हो जाएगी। अब ये जो साइड में एक्स्ट्रा पट्टी होगी छोटी सी, इसको हम कट कर देंगे। अब इसके बाद ये देखिए मैंने दोनों साइड से कट कर लिया है। अब इसके बाद दोनों साइड से हम ऐसे इसको फोल्ड करके सेंटर से डबल करेंगे पट्टी को और यहाँ से साइड से स्टिच कर लेंगे। यहाँ से ऐसे दोनों साइड से फोल्ड करते जाना है और सेंटर से फैब्रिक को डबल करके इस पट्टी को स्टिच करेंगे। ऐसे हम एक और पट्टी रेडी करेंगे। देखिए मैंने एक पट्टी को रेडी कर लिया है। सेम इस तरह की मैंने ये दूसरी पट्टी भी रेडी की है और इन दोनों की लेंथ मैंने एक जितनी ही रखी है। इस एक पट्टी की लेंथ है 28 इंचेस, दूसरी पट्टी की भी इतनी ही लेंथ है। और अब ये मैंने बारीक लेस ली है। इस लेस को हम पट्टी के यहाँ साइड पर रखकर स्टिच करेंगे। ये देखें इस तरह से।
बिल्कुल हमने बारीक वाली लेस लेनी है। दोनों दोनों पट्टियों के साथ हमने ऐसे ही लेस को स्टिच करना है। यहाँ पर देखिए मैंने लेस को स्टिच कर लिया है पट्टी के साथ। अब इसको स्टिच करने के बाद ये मेरी दोनों पट्टियाँ हैं। अब ये मैंने पेपर का पीस लिया है, इसको डबल करके अब इसको हम ऐसे डबल करेंगे। अब यहाँ पर हमने पौने एक इंच पर मार्क करना है। मार्क करने के बाद इस तरह से शेप बना लेंगे ऐसे, और अब पेपर को कट कर लेंगे। जैसे मैंने पेपर को कट किया है सेम इसी तरह का मैंने हार्ड पेपर पर भी कट कर लिया है। इसकी चौड़ाई मैंने डेढ़ इंच रखी है। अब इसके बाद ये मैंने पेपर लिया है दूसरा, इसको डबल करके हम इसके सेंटर में फोल्डिंग लाइन बना लेंगे। अब यहाँ सेंटर में हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद जो मैंने हार्ड पेपर पर शेप को कट किया है इसको हम यहाँ पेपर के ऊपर रखकर सेंटर में ऐसे पेपर के ऊपर ड्रॉ कर लेंगे इस शेप को। एक को ड्रॉ करने के बाद नीचे रखेंगे और यहाँ पर ड्रॉ करेंगे। सेम इसी तरह से हम इस पूरे पेपर पर इस शेप को ड्रॉ कर लेंगे। सारे शेप्स को मैंने ड्रॉ कर लिया है। अब इसके बाद ये मैंने टिश्यू लिया है। टिश्यू को हम पेपर के ऊपर ये देखें ऐसे रखकर टिश्यू को ऊपर रखेंगे, पेपर को नीचे रखकर दोनों साइड से स्टिच कर लेंगे ऐसे। दोनों साइड से स्टिच करने के बाद अब इसको हमने सेंटर से स्टिच करना है। ऐसे स्टिच करने के बाद अब टिश्यू वाली साइड हम ऊपर रखेंगे और ये जो पट्टी मैंने अभी रेडी की थी लेस वाली, इस पट्टी को हम इसके ऊपर ये देखेंगे जो मैंने अभी शेप्स ड्रॉ की हैं इनके ऊपर ऐसे रखकर स्टिच कर लेंगे। ये मैंने उरे पट्टी इसीलिए ली थी क्योंकि ये हम ऐसे गुलाई में भी हम इसको स्टिच करेंगे तो ये आराम से स्टिच हो जाएगी। अगर ये सीधी पट्टी होती तो फिर ये ऐसे स्टिच नहीं होनी थी। ये देखें ये आराम से ऐसे स्टिच हो रही है। ऐसे एक पूरी साइड पर हम इस पट्टी को स्टिच कर लेंगे। एक साइड पर देखें मैंने पट्टी को स्टिच कर लिया है। अब ये मैंने दूसरी पट्टी ली है, इस पट्टी को हम यहाँ दूसरी साइड पर ऐसे स्टिच करेंगे। इसको भी हमने ऐसे ही गुलाई में जैसे मैंने ड्रॉ की है शेप ऐसे स्टिच करना है। यहाँ पर देखें टिश्यू के ऊपर मैंने दोनों साइड पर पट्टियों को स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर पट्टी के ये जो दूसरी साइड है यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। दोनों पट्टियों के हमने ऐसे ही सिलाई लगानी है बाहर वाली साइड पर। यहाँ पर देखिए मैंने दोनों साइड पर सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद ये मैंने अपना पांचा लिया है। पांचे को हम ऐसे डबल करके जो पिनटेक्स का सेंटर होगा वहाँ पर हम कट लगा लेंगे। इस साइड भी हमने ऐसे ही करना है, सेंटर में कट लगाना है।
और अब यहाँ से हम डबल करके पांचे को कट कर लेंगे। ऐसे कट करने के बाद अब हमने ट्राउज़र का नीचे वाला पार्ट लेना है और इसको हम ये देखें ऐसे नीचे से हल्का सा फैब्रिक फोल्ड कर देंगे नीचे वाली साइड पर। अब इसको हम ऐसे टिश्यू के ऊपर रखेंगे, ऐसे हमने सेट करके रखना है और यहाँ से स्टिच कर लेंगे। ये देखें इस तरह से। ऐसे मैंने नीचे वाले पार्ट को स्टिच कर लिया है। सेम इसी तरह से हम ये ऊपर वाला पार्ट लेंगे, इसका भी फैब्रिक मैंने फोल्ड कर, कर लिया है और इसको हम यहाँ पर टिश्यू के ऊपर रखेंगे ऊपर वाली साइड पर और यहाँ स्टिच कर लेंगे। दोनों पार्ट्स को स्टिच करने के बाद यहाँ नीचे से हम पेपर को उतार देंगे। और ये लास्ट में देखिए मेरे पांचे का डिज़ाइन रेडी हो चुका है। तो कैसा लगा आपको ये मेरा डिज़ाइन? ऐसा सेम डिज़ाइन आप लोग अपने दामन पर और अपनी स्लीव पर भी बना सकते हैं। तो अगर आपको ये मेरा डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को Subscribe करें। Thank you.